नमस्कार प्रिय शिक्षार्थियों, NIOS के स्टूडियो में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम कम्युनिटी हेल्थ ट्रेनिंग प्रोग्राम के बारे में जानेंगे और आज का हमारा विषय है आपातकाल स्थितियों का प्रबंधन। तो जैसा आप इससे पहले काफ़ी चीज़ें पढ़ चुके हैं कि प्राथमिक उपचार कैसे दिया जाता है, रोगों के बारे में संक्रमण कैसे होता है, उनका बचाव किस प्रकार किया जाता है। आज हम एक अत्यंत महत्वपूर्ण टॉपिक के बारे में बात करेंगे कि यदि किसी समय हमारे सामने कोई आपातकालीन स्थिति आ जाती है तो हम बिना घबराए एक स्वास्थ्य कार्यकर्ता होने के नाते उस व्यक्ति को किस प्रकार से सहायता पहुँचा सकते हैं, किस प्रकार उसकी सहायता कर सकते हैं और उसे शीघ्र अतिशीघ्र अस्पताल भेज करके उस व्यक्ति की जान बचा सकते हैं। तो आइए आज जानते हैं इसके बारे में। आज इस चर्चा पर हमारे साथ शामिल हैं डॉक्टर स्नेहलता, जो कि एसोसिएट प्रोफेसर हैं। नमस्कार डॉक्टर साहब।
नमस्कार डॉक्टर।
हाँ, तो आइए आज इनसे जानते हैं कि आपातकालीन स्थिति किसे कहते हैं और एक स्वास्थ्य कार्यकर्ता होने के नाते वह क्या-क्या कर सकता है और उसे क्या-क्या नहीं करना चाहिए। तो डॉक्टर साहब, आप बताइए कि आपातकालीन स्थिति जो हम बात करते हैं तो किन स्थितियों को हम आपातकालीन स्थिति कहते हैं और हमें इनको पढ़ना या किसी के लिए जानना क्यों आवश्यक है?
जी, जन स्वास्थ्य पाठ्यक्रम में जैसे डॉक्टर निधि जी ने बोल रहे हैं कि ये आपातकालीन स्थिति भी एक चैप्टर है जिसको जानना बहुत ज़रूरी है। तो आपातकालीन स्थिति हम किसे माने? मनुष्य के जीवन में सुख दुख, स्वास्थ्य अस्वास्थ्य, ये सब परंपरा चलती ही रहती है। तो उसमें जैसे कि आज जैसे खुशी में है, लेकिन अचानक कोई ऐसी स्थिति आ जाती है, गंभीर स्थिति आ जाती है जिसमें कोई अस्वास्थ्य हो जाता है। और आपातकालीन स्थिति ऐसे है जैसे कि मनुष्य की गलतियों की वजह से हो सकता है, छोटी-छोटी गलतियों की वजह से। किचन में अगर हम थोड़ा सा लापरवाही में रहे तो जलने की घटनाएँ हो सकते हैं। या कभी क्लाइमेट चेंजेस कि अचानक सनस्ट्रोक, मतलब बहुत तेज़ी से क्लाइमेट चेंज हो गया और टेम्परेचर बाहर की 50 डिग्री सेल्सियस के आसपास अगर पहुंचती है तब भी सनस्ट्रोक जैसे स्थिति में आपातकालीन स्थिति बनी रहेगी। तो इसमें हम देखते हैं कि कई तरह की स्थितियां हैं, जैसे कि एक एक हम देखेंगे। उससे पहले कि आपातकालीन स्थितियों के बारे में जानने से पहले इसकी उद्देश्य हम जानें कि आपातकालीन स्थितियों की जानकारी लोगों को बता सकेंगे। कब हम बता सकेंगे? जब हम खुद जानें कि ये स्थितियां क्या है, तभी हम दूसरों को बता सकेंगे। तो यह वीडियो होने के बाद आप सब कुछ जानकर दूसरों को बता सकेंगे। और दूसरा, आपातकालीन स्थिति से प्रभावित व्यक्ति की जान बचाने में सहायता कर सकेंगे।
क्योंकि ये गंभीर स्थिति होती है जिसमें प्राथमिक उपचार ना करे तो जान भी जा सकता है, तो हम ये स्थिति जानकर अगले की जान बचाने में सहायता कर सकेंगे। प्रभावित व्यक्ति के अंगों को क्षतिग्रस्त होने से बचाने में मदद कर सकेंगे। सपोज़ रोड पे जा रहे हैं, अचानक एक कोई एक्सीडेंट हो जाती है जिसके कारण जो है खून भी बह जाता है और हड्डियों का कोई फ्रैक्चर होती है, तो उस समय में अगर प्राथमिक उपचार ना करे तो और ज़्यादा से ज़्यादा शरीर की क्षति हो सकती है। चिकित्सीय आपात स्थितियों को समुचित संचालन के तरीकों तथा जीवन रक्षक उपायों का उपयोग कर सकेंगे। ये सारे उद्देश्य हैं जो आपातकालीन स्थितियों को हम मैनेज कर सकेंगे। आपातकालीन स्थितियाँ क्या है अब हम देखेंगे। पहला आता है डूबना, जिसे हम ड्रॉनिंग भी कहेंगे। लू लगना, जिसे सन स्ट्रोक कहेंगे। जलना, बर्न्स हैं। सांप काटना, जिसे स्नेक बाइट कहेंगे। बुखार, बुखार में हाई ग्रेड फीवर को हम लेंगे, तेज बुखार। और दौरे या मिर्गी, जिसे कन्वल्जन्स या एपिलेप्सी कहेंगे। पेट दर्द, एक्यूट पेन एब्डोमेन। शिरोघात, कोई हेड इंजरी। अस्थिभंग, फ्रैक्चर्स। विषपान, पॉइजनिंग। लकवाग्रस्त रोगी, पैरालाइज्ड पर्सन।
हाँ जी डॉक्टर साहब, जैसे आपने अभी ये आपातकालीन स्थितियाँ बताई हैं, तो आप हमें ये बताएँ कि हम इसमें प्राथमिक उपचार क्या-क्या दे सकते हैं और उनका उद्देश्य क्या है?
जिससे पीछे की स्लाइड में आपने देखा है कि आपातकालीन स्थितियाँ क्या है, तो इन सारे जितने भी डूबने से लेकर ये लकवाग्रस्त रोगी तक जितने भी परिस्थितियाँ, उन सभी में प्राथमिक उपचार की आवश्यकता है। जीवन को बचाना है हमें तो प्राथमिक उपचार करना ही है। इसके अलावा पीड़ा को कम करना है, पीड़ित व्यक्ति को त्वरित सहायता उपलब्ध कराने में सहायक होना है, पीड़ित व्यक्ति की परिस्थितियों को और ख़राब होने से रोकना है, शरीर के विभिन्न अंगों की क्षति को रोकना है।
हाँ जी डॉक्टर साहब, तो ये तो हो गया कि प्राथमिक उपचार के लाभ क्या हैं। तो कृपया ये बताएँ कि अब अगर कोई व्यक्ति डूब जाता है तो उसका हम प्राथमिक उपचार कैसे कर सकते हैं, तो कैसे पता चले कि ये डूब गया है?
डूबना यानी ड्रोनिंग अधिकतर हमें सुनने को और देखने को मिलता है न्यूज़ में भी कि जो टीनेज या यंगस्टर्स जो अपने दोस्तों के साथ कोई ट्रिप पे चले जाते हैं और जिनको तैरना नहीं आता है, फिर भी वो अपने दोस्तों के साथ जाकर पानी में मतलब जाते हैं, खेलते खेलते अचानक कोई एक ड्रोन होता है तो उसको बचाने के लिए दूसरा, दूसरे को बचाने के लिए तीसरा, इस तरह से तीन चार लोग एक ही साथ डूब जाते हैं। तो हमें ये ध्यान रखना बहुत ज़रूरी है कि सारे फैमिलीज़ को स्वास्थ्य कार्यकर्ता ये बताना है कि अपने बच्चों को या तो तैरना सिखाए या नहीं, जो बच्चे नहीं तैरते हैं तो उनको जब वो पिकनिक जाते हैं तो सावधान से उनको पहले से ही काउंसलिंग करके भेजें। डूबना में अचानक जब पानी में गिर जाता है तो पहले तो पैर फिर ऊपर ऊपर से जैसे जैसे बचाने की कोशिश करता है कि मुंह तक पानी ना आए, लेकिन जब पानी ज़्यादा होता है तो वो डूबते रहेगा, तो जो पानी है वो मुंह में और साथ साथ में श्वास नली में पहुंच जाते हैं प्रेशर के कारण। और जो श्वास नली में ऑक्सीजन की ज़रूरत है, सारे टिश्यूज़ को ऑक्सीजन पहुंचाने की ज़रूरत है, लेकिन ऑक्सीजन को रिप्लेस करते हुए ये अगर जल पहुंच जाते हैं तो तुरंत ही अपने शरीर के कोने-कोने में ऑक्सीजन नहीं पहुंच पाती है, तो उस कंडीशन को कहेंगे हाइपोक्सिया कंडीशन। तो इसमें जब दिमाग को ऑक्सीजन नहीं पहुंचती है तो तुरंत ही जान जानलेवा होगा। तो उस समय में स्वास्थ्य कार्यकर्ता को क्या करना चाहिए? तो ये एक से दो मिनट के अंदर ही अगर कोई देख रहा हो तो तुरंत ही जो शरीर डूब रहा है उसे बचाने की कोशिश करे। जब उसे बाहर ले आए तो उसे सीधा लिटाकर उसके बाद उसका सिर को हल्का सा एक्सटेंड करे, मीन्स स्लाइटली जो है उसका चिन को थोड़ी ऊपर की ओर करे ताकि श्वास नली ओपन हो जाए। उसके बाद पेट में गए हुए पानी या फेफड़ों में गए हुए पानी को दो हाथों से नाभि और ये रिब केज के बीच में दबाएं। दबाने से शरीर के अंदर जो श्वास नली और जीर्णाशय कोश में गए हुए पानी बाहर आ जाते हैं। तो इस तरह से करने के बाद जब ये लगे कि शरीर से पानी निकल गए तो शीघ्र ही फिर ऑक्सीजन सप्लाई करना है। कैसे? मुंह से मुंह की श्वसन क्रिया के द्वारा आरंभ करना चाहिए और मुंह के बीच में रुमाल रखे, साथ में फिर ऑक्सीजनेशन देनी चाहिए। तो उसके बाद ऑक्सीजन तथा अन्य उपचार के लिए यथाशीघ्र हॉस्पिटल रिफ़र करें। हॉस्पिटल रिफ़र करते समय कोई अगर दिक्कत हो तो उसे अम्बू बैग की प्रयोग करते हुए अस्पताल तक लेके जाना चाहिए। स्वास्थ्य कार्यकर्ता को क्या ना करे? सिर से आगे की तरफ झुकाकर उपचार ना करे, स्वयं पूरा उपचार करने की गलती ना करे, बिना मुंह और श्वास नली साफ किए मुंह से सांस ना दे, मुंह से मुंह में श्वसन क्रिया के दौरान स्वच्छ रुमाल या अन्य वस्त्र का प्रयोग करें।
हाँ जी डॉक्टर साहब, जैसे अभी आपने बताया कि यदि कोई व्यक्ति डूब जाता है तो उसको किस प्रकार हमें प्राथमिक उपचार देना है और क्या-क्या सावधानियाँ हमें बरतनी चाहिए। तो जैसे अब किसी गर्मी के दिन आते हैं तो लू लगने का बहुत ज़्यादा डर रहता है, हमें सुनने को मिलता है कि लू चल रही है, व्यक्ति बाहर निकला है, लू लग गई है। तो उस समय लू लगने के क्या लक्षण होते हैं और उस समय स्वास्थ्य कार्यकर्ता क्या उसका प्राथमिक उपचार कर सकते हैं?
लू लगना। हमारे देश में अधिकांश क्षेत्र में गर्मी पड़ती है। अधिकतर तापमान 41 टू 45 डिग्री से भी अधिक पहुँच जाता है। जैसे कभी कभार हमें देखने को मिलता है कि 50 डिग्री सेल्सियस तक भी पहुँच जाता है, जबकि हमारा शरीर का तापमान सामान्यतः 37 डिग्री सेल्सियस यानी 98.4 डिग्री फ़ारेनहाइट होता है। अधिक तापमान की वजह से सनस्ट्रोक या हीट स्ट्रोक हो जाता है। इसे सामान्य भाषा में लू लगना कहते हैं। इस चित्र में आप देखेंगे कि लू लगने के क्या लक्षण हैं। पहला है डिहाइड्रेशन। डिहाइड्रेशन मीन्स अपने शरीर में जितने भी जल है वो जल का जलाल्पता हो जाती है, क्योंकि सन के रेज जो है उसे चूस लेते हैं। इसके अलावा जिसके कारण जलाल्पता के कारण त्वचा जो है ड्राई हो जाती है और हॉट और लाल त्वचा हो जाएगी। इसके अलावा डिजीनेस और सिर में दर्द होने लगेगा। इसके अलावा कभी-कभार जलाल्पता के कारण अनकॉन्शियसनेस भी हो जाएगा और ऑक्सीजन की दिमाग में ऑक्सीजन जाने की कमी होने के कारण भी ये वॉमिटिंग, नोजिया ये हो जाएगी।
डॉक्टर साहब बताइए, इसमें हम प्राथमिक उपचार के तौर पर क्या कर सकते हैं?
स्वास्थ्य कार्यकर्ता को अगर ऐसे कोई सनस्ट्रोक वाले कोई मिल जाते हैं तो उनको पहली बार देख के पीड़ित व्यक्ति को धूप से हटाकर ठंडे स्थान पर ले, शरीर पर ठंडा पानी डाले और मुंह से भी ठंडा पानी देते रहे। जीवन रक्षक गोल जिसे हम ओरल रिहाइड्रेशन सॉल्यूशन बोलते हैं उसे देते रहें, जो ज़्यादा लाभदायक होगा। पंखे से हवा दे, जब ठीक महसूस करने लगे तो तुरंत ही अस्पताल रेफ़र करें।
हाँ डॉक्टर साहब, जैसे आपने बताया कि ये तो प्राथमिक उपचार हैं, इसके अलावा स्वास्थ्य कार्यकर्ता क्या कर सकता है ये तो आपने बताया। स्वास्थ्य कार्यकर्ता को इस समय क्या सावधानी बरतनी चाहिए, कृपया एक बार इसके बारे में भी बताएं।
जब पता चल गया कि लू लग गया है तो हमने प्राथमिक उपचार कर लिया, लेकिन उपचार करने के बाद शरीर ठीक होने के बाद भी अगर हम रेफ़र ना करें तो बाद में भी जलाल्पता हो सकती है। इसीलिए हम तुरंत जो है चिकित्सक की सलाह से अस्पताल रेफ़र करें और अपने आप से कोई औषधि ना दें।
तो डॉक्टर साहब, जैसे अभी आपने हीट स्ट्रोक के बारे में बताया, ऐसे ही कई बार कंडीशंस ऐसी हो जाती हैं कि जिसमें व्यक्ति जल जाता है, कहीं आग लग जाती है, दुर्घटनावश व्यक्ति अंदर फंसा रह गया, वो जल गया, या हम आमतौर पे देखते हैं रसोई में भी कई बार आग लग जाती है, उस समय जो हमारी गृहिणियाँ हैं वो थोड़ा सा इसका जलने का शिकार हो जाती हैं। तो उस समय हम क्या सावधानियाँ बरत सकते हैं? एक स्वास्थ्य कार्यकर्ता होने के नाते जो पीड़ित व्यक्ति है वह उसको क्या उपचार दे सकते हैं?
जलने की कई तरह के हो सकती है, जैसे आपने कहा है कि गृहस्थ में रसोई में हो सकती है और आजकल बिलो पॉवर्टी लाइन में भी हो, लेकिन उनके घर में हमें देखने को मिलता है कि टेलीविज़न है या फ्रिज है या गैस सिलेंडर यूज़ कर रहे हैं, तो कोई भी घटना से ये जलना हो सकती है या बिजली की झटका हो सकती है। तो यह जानना ज़रूरी है कि शरीर का कितना प्रतिशत हिस्सा जल गया है और उसका जलने की, की कौन सी डिग्री है, ये फर्स्ट डिग्री जलना है या सेकंड डिग्री, इस तरह से। जले हिस्से के ऊपर ठंडा पानी तब तक डालते रहें जब तक व्यक्ति का व्यक्ति का जो हो रहा जलन कम हो सके। और जलने के कारण जो होने वाले फफोलों, जिसको हम ब्लिस्टर्स कहते हैं, उसको ना फोड़े और यदि फफोले फूट जाते हैं तो उसको सिल्वर सल्फाइड या जेंशियन वायलेट की जो ऑइंटमेंट होती है वो लगाएं और बहुत हल्की सी पट्टी करें, ज़्यादा टाइट करके पट्टी ना डालें। ये चित्र में आपको देखने को मिलता है कि डिग्री जैसे फर्स्ट डिग्री बर्न जो त्वचा के ऊपर ऊपर की जो एपिडर्मिस अगर जलती है तो उसे हम फर्स्ट डिग्री कहेंगे। थोड़ा सा हल्का सा और डीप होके सेकंड जैसे डर्मिस में भी अगर जाता है तो सेकंड डिग्री बर्न हम कहेंगे। एंड पूरी त्वचा के जितने लेयर्स हैं वो सारे अगर बर्न हो जाएं तो हम थर्ड डिग्री बर्न कहेंगे।
जिसमें आपकी वेसल्स भी आ गई हैं और नर्व्स भी आ गई हैं।
फोर्थ, हाँ जी, वो फोर फोर्थ डिग्री हम कहेंगे, जिसमें अगर मजल्स, नर्व्स ये सारे आ जाए तो हम फोर्थ डिग्री बर्न हम कहेंगे। ये चित्र में आपको देखने को मिल रहा है कि कितना प्रतिशत अपने शरीर को, अगर हम ये माने कि सौ प्रतिशत है तो कितना प्रतिशत उसका जल गया है, शरीर जल गया है। जैसे कि अगर सिर हो तो सिर का जो है आगे और पीछे का दोनों को मिलाकर नौ प्रतिशत है। इस तरह से आपको पूरा कैलकुलेट करके उसका परसेंटेज निकालना होगा। अब स्वास्थ्य कार्यकर्ता को क्या करना चाहिए जल जल गया तो तो उन्हें भरपूर मात्रा में पानी या ग्लूकोज या ओआरएस की घोल पिलाए और अम्ल या क्षार पदार्थों से अगर जले तो त्वचा पर पानी इतना डालिए कि वो पदार्थ पानी के साथ तनु होकर निकल जाए और मरीज को यथाशीघ्र ही अस्पताल रेफर करें।
और क्या ना करे स्वास्थ्य कार्यकर्ता, जैसे कि फफोले जो बन जाते हैं उनको अपने आप ना फोड़े, क्योंकि फफोले जीवन और त्वचा को रक्षक करते हैं और उन्हें कभी नहीं फोड़ना चाहिए। चिकित्सक की परामर्श किए बिना सेलाइन नहीं चढ़ाए और जलने की शुरुआत में कोई एंटीबायोटिक्स पहले ही नहीं देना चाहिए।
हाँ जी डॉक्टर साहब, एक जैसे जलने के बारे में आपने बताया, आजकल हम जैसे देखते हैं कि विद्युतीकरण बहुत ज़्यादा हो गया है, तो हमारे पास जो है इलेक्ट्रिसिटी से चलने वाला सामान बहुत ज़्यादा है। तो कृपया संक्षेप में हमें बताएं, यदि कोई व्यक्ति विद्युत से या इलेक्ट्रिसिटी से बर्न हो जाता है तो हमें क्या-क्या सावधानियां बरतनी चाहिए?
अचानक घर में हम कोई काम कर रहे हैं, तुरंत ही आ, कोई टेलीविज़न से या कुछ हो गया या फ्रिज का ऐसे कोई इलेक्ट्रिक सामान से कुछ हो जाता है, तुरंत घबराना नहीं चाहिए। पहले उसका मेन स्विच जहाँ है उसे बंद करवाने के लिए कहना है और उसके बाद कितना हिस्सा जल गया है उसके अकॉर्डिंग जो है हमें स्थिति जानकर आसपास वालों के हेल्प लेकर हमें स्थिति को और गंभीर ना होने के लिए बचाना चाहिए प्राथमिक उपचार कर कर।
हाँ जी डॉक्टर साहब, तो जैसे ये जो हम जन स्वास्थ्य प्रोग्राम कर रहे हैं तो हमारा ग्रामीण क्षेत्रों में ये बहुत ज़्यादा रहता है, वहाँ पे स्वास्थ्य कार्यकर्ता की अधिक ज़रूरत रहती है। तो ग्रामीण क्षेत्रों में, शहरी क्षेत्रों में भी हम देखते हैं कई बार सांप जो हैं बाहर आ जाते हैं, किसी व्यक्ति को काट लेते हैं दुर्घटनावश या आकस्मिक रूप से, तो उस समय हम कैसे उसकी सहायता कर सकते हैं और स्वास्थ्य कार्यकर्ता उस समय क्या-क्या सावधानियों को बरते और ताकि वह शीघ्र से शीघ्र व्यक्ति को अस्पताल पहुंचा सके।
वैसे जितने भी जो सांप है वो सारे सांप जो है पॉइजनस नहीं होते हैं। बहुत ही कम तरह के जो सांप होते हैं जो वो पॉइजनस होते हैं। जैसे कि भारत देश में सांप विषैली जातियाँ जो है कोबरा, क्राइट, वाइपर आदि हैं और अधिकांश सांप जो है विषैली नहीं होती हैं। और चेक करें कि ये सांप जो है शरीर के किस भाग में काटा है और एक ही जगह काटा है या दो जगह काटा है वो भी देखना ज़रूरी होता है। और जब पता चल जाता है तो हमें जिस जगह पर सांप ने काटा है उस हिस्से को तत्काल साबुन और पानी से धोकर साफ़ करें। उसके बाद आयोडीन सॉल्यूशन से साफ़ करें। काटे हुए जगह से दो या तीन इंच ऊपर एक बैंडेज लगाएं ताकि जहर के फैलाव को रोक जा सके। बैंडेज को 45 मिनट के से अधिक ना बांधें और सर्प विषरोधी औषधि के लिए मरीज को तुरंत अस्पताल रेफ़र करें, जिसको हम एंटी स्नेक विनम कहते हैं।
हाँ हाँ जी, इसमें जैसे आपने बताया कि उसमें आपको तीन से चार इंच के ऊपर बैंडेज बांधना है ताकि हम उस क्षेत्र को इमोबिलाइज कर सकें और जो जहर का फैलाव है वो कम से कम शरीर में हो और व्यक्ति को हम हाँ, रेस्ट करवाएं, आराम कराएं ताकि वह शरीर में ज़्यादा ना फैले।
हाँ, कम से कम शरीर में जाए और ऊपर ना जाए।
हाँ जी, और अब बताएं कि स्वास्थ्य कार्यकर्ता उस समय क्या ना करे।
जैसे कि रक्तरोधी जो बैंडेज जो मैंने कहा है कि 45 मिनट्स तक रखे तो उससे अधिक ना बांधे तक, क्योंकि अधिक बांधे तो फिर सर्कुलेशन की कमी आ जाएगी। एंड उसके बाद कई लोग हम देखने को मिलता है कि वो झाड़ू फूक के पास लेके जाते हैं बल्कि फर्स्ट एड से पहले, तो ये सब ना करें और प्राथमिक उपचार के अलावा आगे ठीक करने की कोशिश ना करें, तुरंत ही हॉस्पिटल ले जाएं।
हम्म। हाँ जी डॉक्टर साहब, तो ये सारी चीज़ें हो गई हैं। एक जैसे हम पढ़ रहे थे कि आपातकालीन स्थिति में ज्वर जो है, बुखार जो हम बोलते हैं कि वो एक बहुत इम्पोर्टेंट और मतलब हमारा रोग भी है और रोग का लक्षण भी है। तो उस समय यदि किसी व्यक्ति को हाई ग्रेड फीवर हो जाता है, क्योंकि छोटा मोटा बुखार होता है तो लोग घर में ही उसकी चिकित्सा कर लेते हैं, यदि किसी समय बुखार ना उतरे और वह बढ़ता ही जाए तो उस समय व्यक्ति को क्या करना चाहिए? एक स्वास्थ्य कार्यकर्ता उस समय क्या चिकित्सीय मदद उनको दे सकता है?
सामान्यतः बच्चों को या किसी को भी ज्वर आता ही रहता है, कोई भी बीमारी हो तो उससे पहले जो है हमें देखने को मिलता है लक्षण के रूप में एक ज्वर है, उसके लिए हमें डरने की कोई ज़रूरत नहीं। लेकिन हाँ, तेज़ बुखार आए और ये लगातार जो है दो तीन एक हफ्ते तक इस तरह से रहे तो उसको हम आपातकालीन स्थिति माने। और दूसरा, हमारे शरीर का जो तापमान सामान्यतः 37 डिग्री सेल्सियस है, यानी कि 98.4 डिग्री फ़ारेनहाइट होता है। शरीर का तापमान यदि लगातार बढ़ रहा है या बढ़ चुका है तो ऐसी स्थिति को हम तेज़ बुखार कहते हैं। और अधिकतर तेज़ बुखार जो है हमें बच्चों को देखने को मिलता है, जैसे ये इन्फेक्शन से टाइफाइड हो गया, मलेरिया हो गया, डेंगू, श्वास संबंधित बीमारियां, चिकनगुनिया, निमोनिया, लू लगना आदि में रोगी को तेज़ बुखार पाया जाता है। तो इसमें स्वास्थ्यकर्ता को क्या करना चाहिए, जैसे कि मरीज के शरीर को ठंडा पानी से लगातार पोंछते रहे और माथे पर ठंडे पानी का पट्टी रखे। ज्वर कम करने के लिए पैरासीटामोल की टैबलेट या सिरप दे। उसके बाद उन्हें तत्काल ही हॉस्पिटल रेफ़र करें। और क्या ना करें स्वास्थ्य कार्यकर्ता को कि बुखार की पूर्ण जानकारी के बिना एंटीबायोटिक्स का स्टार्ट ना करें और कोई इंजेक्शन आदि डॉक्टर की सलाह बिना ना दे।
तो प्रिय शिक्षार्थियों, आज आपने आपातकालीन स्थितियों के बारे में कुछ जाना है, जिसमें कि हमने जाना डूब, अगर व्यक्ति डूब जाए तो हमें प्राथमिक उपचार क्या करना चाहिए, किसी को लू लग गया है या फिर कोई जल गया है या फिर किसी का ज्वर, बहुत तेज़ ज्वर हुआ है, तो उस समय जो स्वास्थ्य कार्यकर्ता है वो अपनी भूमिका किस प्रकार निभा सकता है। और ख़ासतौर से ग्रामीण क्षेत्रों में जहाँ पे सांप अधिकतर पाए जाते हैं, वहाँ पे कोई व्यक्ति सांप काटने का शिकार हो जाता है तो उस समय वो क्या उपचार दे सकते हैं, उनकी किस प्रकार से मदद कर सकते हैं। तो आशा करते हैं कि यह आपको आपके लिए लाभदायक रहेगा, सिद्ध होगा। आप इसको पढ़ कर के अत्यंत, ये बहुत अत्यंत महत्वपूर्ण है आपके लिए, क्योंकि इसमें आप किसी व्यक्ति का जीवन बचा रहे हैं, तो यह आप ध्यान रखेंगे। जो हमारे बाकी विषय बच गए हैं उसके बारे में हम आगे की स्लाइड्स में चर्चा करेंगे। तब तक स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए, सुखी रहिए। जय भारत, स्वस्थ भारत। धन्यवाद।
धन्यवाद।